HyperOS 2.0 का एक ऑफिशियल फीचर कंफर्म कर दिया है Xiaomi ने। जी हाँ गाइस, HyperOS 2.0 में आपको नए आइटम अरेंज करने वाले सेक्शन में एक नया ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिलेगी, जहां पे आपको एक और एडिशनल सेक्शन देखने को मिलेगा अरेंज आइटम्स में। इस समय आप सभी को पता है गाइस कि हॉरिजॉन्टल में और उसी के साथ गाइस वर्टिकल में आप लोग अपने जो विंडोज़ है उनको एडजस्ट कर सकते हो, जो रिसेंट ओपन करते हो आप लोग उन सभी में रिसेंट आइटम्स को अरेंज करने के लिए थर्ड ऑप्शन भी प्रोवाइड किया जा रहा है, जिसका नाम रखा गया है पाइल अप। यहाँ पे मैं आपको शो कर देता हूँ गाइस कि Xiaomi कम्युनिटी में इसके रिगार्डिंग ऑफिशियल कंफर्मेशन देते हुए Xiaomi ने यहाँ पे आपसे ऑप्शंस पूछे हैं कि हाँ इसमें से आपकी कौन सी प्रेफरेंस है, आप कौन सा रेकमेंड करोगे। तीन ऑप्शन दिए हैं, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल और थर्ड है गाइस पाइल अप। अभी वर्क कैसे करता है गाइस मैं आपको बता दूं, बट उससे पहले पोस्ट में इन्होंने इस चीज़ के बारे में टोटली डिस्क्राइब कर रखा है। उसी के साथ इसकी जो फॉर्मेशंस है ऑलरेडी रेडी कर दी गई है और क्लियर कर दूं कि ये कोई नया फीचर नहीं है, ये पहले भी ऑफिशियली टीज किया गया था बट प्रोवाइड नहीं किया गया। बट फाइनली गाइस लगता है कि इस बार ये हमें प्रोवाइड करवा देंगे HyperOS 2.0 में, जो कि बहुत ही ज़्यादा कूल और स्मूथ है। जब आप लोग इंटरनली जाते हो तो ये किस तरह से वर्क करता है, जैसे सबसे पहले वर्टिकल किस तरह से है यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, उसी के साथ हॉरिजॉन्टल कैसे वर्क करता है यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हो, और उसी के साथ पाइल अप कैसे वर्क करता है यहाँ पे आपको शो करने को मिलता है, जहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, जिसमें से आप लोग सिंपली पाइल अप को सिलेक्ट करोगे क्योंकि वोटिंग चल रही है। फीचर के रिगार्डिंग एक्चुअली वोटिंग चल रही है। अगर ये वोटिंग सक्सेसफुल रही, वैसे टेक्निकली ये फीचर आने वाला है, ये तो एक फॉर्मेलिटी है, बट फिर भी मोस्टली यूजर्स इसको वोट कर रहे हैं और ये सिलेक्ट भी हो जाएगा। मैंने भी आपकी तरफ से वोट कर दिया है और सबमिट भी कर दिया है। तो ओवरऑल मुझे लगता है कि HyperOS 2.0 में और एंड्रॉइड 15 में बहुत जल्द आपको इसकी कंफर्मेशन देखने को मिल जाएगी, जिसके बाद होगा क्या गाइस कि आपको ये फीचर देखने को मिलेगा। अब मेन बात करते हैं गाइस कि ये फीचर वर्क कैसे करता है। यहाँ पे मैं आपको बता दूं गाइस कि iOS में ऑलरेडी ये देखने को मिलता है और आप सभी को पता है गाइस कि Xiaomi कहाँ से इंस्पायर्ड होता है, वहीं से इस बार इंस्पायर्ड हो चुका है, पहले से इंस्पायर्ड है, क्योंकि एप्पल डिवाइसेस में पहले से ही आपको ये रिसेंट मेन्यू देखने को मिलता है, रिसेंट बार देखने को मिलती है, कुछ इस तरह से ही गाइस मूव करती है। यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो आपको किस तरह से अरेंजमेंट देखने को मिलती है। आप लोग सिंपली स्वाइप करते हो तो इसी तरह की आपको स्मूथनेस भी देखने को मिलेगी। ये सब चीज़ें यहाँ पे डिस्क्राइब की गई है। उसी के साथ यहाँ पे पिक में भी डिनोट किया गया है कि आपको किस तरह का व्यू देखने को मिलने वाला है। आप लोग सिंपली इसे अरेंज कर पाओगे, इन सभी चीज़ों को कंसीडर किया गया है। तो HyperOS 2.2 और एंड्रॉइड 15 की जो टेस्टिंग हो रही है उसी में इसको टेस्ट किया जाने वाला है। वैसे आप लोग इसको रूट की हेल्प से एक्सेस कर सकते हो, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिसकी हेल्प से आप लोग इसे एक्सेस कर पाओगे। थर्ड पार्टी सोर्सेज है, बट मैं रेकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि लास्ट ईयर भी MIUI 14 के टाइम भी ये फीचर आया था और बहुत सारे बग्स देखने को मिले थे, फोन ब्रेक हो गए थे। तो मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूंगा कि कोई भी अगर आपको थर्ड पार्टी सोर्सेज की हेल्प से ट्राई करने के लिए भी कोशिश करता है ना तो उसको अवॉइड ही कर देना, क्योंकि उससे आपके फ़ोन में दिक्कत आ सकती है। उसी के साथ क्लियर कर दूं कि ये फीचर ऑफिशियली रोल आउट कर दिया जाएगा, इसी साल एंड तक आपको देखने को मिल जाएगा। इसकी भी कंफर्मेशन काफ़ी हद तक देखने को मिल रही है, जो कि Xiaomi ऑफिशियली कंफर्म कर ही रहा है। और हो सकता है गाइस सिस्टम लॉन्चर में आपको ये अपडेट देखने को मिल जाए, तो उसकी भी टेस्टिंग मैं करता रहूँगा। बाकी इसके ऊपर कोई भी कंफर्मेशन आती है, कोई भी हिडन फीचर आता है कि हाँ ऑफिशियली आप लोग इसको कैसे एक्सेस कर सकते हो, जैसे एक्टिविटी लॉन्चर की हेल्प से, ऐसा कोई भी सोर्स मुझ तक पहुंचता है तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। बाकी आपको ये पाइल अप मोड कैसा लगा गाइस कमेंट सेक्शन में बताओ, आपकी पर्सनल क्या ओपिनियन है इसके ऊपर, क्योंकि आपका ओपिनियन बहुत मैटर करता है। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई है यार और इन्फॉर्मेशन पसंद आई है, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई न्यूज़ के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।